चारधाम यात्रा का ऐलान हो चुका है और 25 अप्रैल से केदारनाथ धाम, जबकि 27 अप्रैल से बद्रीनाथ धाम के कपाट खोले जा रहे हैं। लेकिन यात्रा मुश्किल में दिख रही है क्योंकि यात्रा से पहले Joshimath-Badrinath Highway पर दरारें पड़ने लगी हैं। Joshimath में दरार पड़ने का जो सिलसिला शुरू हुआ, उसकी चपेट में हाईवे भी आ गया है। हाईवे पर 10 से ज्यादा स्थानों पर दरारें दिख रही हैं और जिस तेजी से दरारें पड़ रही हैं, उससे अंदाजा लगाया जा रहा है कि जल्दी ही इनकी संख्या बढ़ सकती है। Joshimath से मारवाड़ी के बीच दस किलोमीटर के दायरे में हाईवे पर दरारें दिख रही हैं। उत्तराखंड सरकार चारधाम यात्रा का ऐलान कर चुकी है, लेकिन यात्रा में ये हाईवे बड़ी रुकावट बनता दिख रहा है। बद्रीनाथ पहुंचने के लिए यही एकमात्र रास्ता है। ऐसे में भूधसाव और दरारों की वजह से लोगों की जान पर बन सकती है। Joshimath बचाओ समिति के कोऑर्डिनेटर अतुल सेती ने सरकार को आगाह किया है कि थोड़ी भी लापरवाही चारधाम यात्रा के श्रद्धालुओं की जान पर भारी पड़ सकती है। यात्रा के दौरान बड़ी संख्या में गाड़ियों का आना जाना होगा, ऐसे में ये समस्या और बढ़ सकता है। आपको बता दें कि Joshimath बचाओ समिति उत्तराखंड में नागरिकों का एक ग्रुप है जो Joshimath में आई दरारों और जमीन धंसने की समस्याओं को उजागर कर रहा है। चमोली के डीएम हिमांशु खुराना ने बताया है कि मौके पर जांच टीम को भेजा गया है। भूधसाव मामले पर प्रशासन की नजर बनी हुई है। Joshimath में जमीन धंसने से अब तक आठ सौ अड़सठ इमारतों में दरारें आई हैं। उन्होंने कहा कि इनमें से एक सौ इक्यासी इमारतें असुरक्षित इलाकों में हैं। dblive ki report.